ज़िले की चंद अहम खबरों के साथ पेश है खबरनामा। मैं हूं Naushad Ansari. आदाब नाज़रीन, समाजवादी पार्टी लखनऊ यूनिवर्सिटी के तलबा लीडर व स्टूडेंट यूनियन सपा के कौमी नायब सदर मास्टर अनिल यादव का काफ़िला दर्जनों लग्जरी कारों के साथ जैसे ही मऊ पहुंचा, सपा वर्करों ने जगह जगह कार रोककर मास्टर अनिल यादव का ज़बरदस्त इस्तकबाल किया। उनका काफ़िला मोहम्मदाबाद गोहना के रास्ते खुरहट, बड़ा गांव, मतलूपुर मोड़, मिर्ज़ादीपुरा चौक होते हुए आजमगढ़ मोड़ से होकर पुराना सदर अस्पताल के पास वाक़ पार्टी दफ्तर पर पहुंचा। पार्टी दफ्तर पर भी सैकड़ों वर्करों ने गुलपोशी करते हुए ज़ोरदार खैर मकदम किया। इस दौरान उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस को खिताब करते हुए कहा कि बीजेपी सरकार ने मेरे ऊपर दर्जनों फर्जी मुकदमे दर्ज करके मुझे तीन सौ अंठानवे रोज़ जेल में रखा। उन्होंने कहा कि तानाशाही के खिलाफ वज़ीर आला आदित्यनाथ योगी को काला झंडा दिखाने से लेकर लखीमपुर खीरी के सानहा को लेकर सड़क पर आंदोलन करने के जुर्म में मुझे एक साल से ज़्यादा दिनों तक जेल में रखा गया। बीजेपी सरकार मुसलसल बैकवर्डों को नज़रअंदाज कर रही है। इतना ही नहीं, स्कॉलरशिप में भी उनके हक़ को लूट लिया गया है, जिसको सपा और सपा के सिपाही कभी भी बर्दाश्त नहीं करेंगे। डीएम अरुण कुमार की सदारत में मऊ ज़िला में 50 लाख रुपए या उससे ज़्यादा के तामीराती कामों का जायज़ा लिया गया। जायज़ा मीटिंग कलेक्ट्रेट के मीटिंग हॉल में इख्तिताम पज़ीर हुई। इस दौरान डीएम अरुण कुमार ने सभी मुख्तलिफ़ महकमों के ज़रिए कराए गए तामीराती कामों का जायज़ा लिया। उन्होंने सभी महकमों को तामीराती कामों को क्वालिटी के साथ साथ वक्त मुकर्ररा से मुकम्मल कराने की भी हिदायत दी है। डिविज़नल ट्रांसपोर्ट ऑफिस के सभी अफसरान व मुलाजमीन के साथ साथ ऑफिस में पहुँचे सभी हजरात को ट्रैफिक ज़ाब्तों से मुतल्लिक आज ऑनलाइन ट्रेनिंग दी गई। ट्रांसपोर्ट एक्ट 1988 से मुंसलिक दफ़ात के तहत लोगों को बेदार भी किया गया। सड़क तहफ़्फ़ुज़ माह पाँच जनवरी से लेकर चार फरवरी 2023 तक मनाया जाएगा, जिसका आगाज़ गुज़श्ता रोज़ सब डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भानु प्रताप सिंह ने तशहीरी वैन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। इस दौरान मौजूद सभी हजरात को ट्रैफिक से मुतल्लिक हलफ बर्दारी भी कराई गई।
मऊ ज़िले में पड़ रही ज़बरदस्त सर्दी और सर्द हवाओं को मद्देनज़र रखते हुए गुरबा व मसाकिन, नीज़ रिक्शा व रिक्शा ट्राली और दीगर ज़रूरतमंदों को सर्दी और ठिठुरन से बचाने के लिए कंबल तकसीम किया। इस दौरान डीएम अरुण कुमार ने रेलवे स्टेशन, रोडवेज़, रैन बसेरा वगैरह का दौरा करके ज़रूरतमंदों को कंबल तकसीम किया। उन्होंने मज़ीद कहा कि सर्दी से बचाव के लिए ज़िला इंतज़ामिया पूरी तरह से मुस्तैद है। नाजरीन, अगर आपको हमारी खबर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना हरगिज़ ना भूलें। साथ ही साथ हमारे YouTube channel aag mau को भी सब्सक्राइब कर लें। आग न्यूज़ के लिए मऊ से ब्यूरो रिपोर्ट। aag mau मतलब एतमाद आपका, सद फीसद हकीकत पर मबनी खबर, हर खबर जांच परख कर बेबाक और बेदाग, आज़ादाना और मुनसिफाना। तो देर किस बात की, अभी सब्सक्राइब करें aag mau और देखते रहें सच्ची खबर हमारे YouTube channel aag mau पर।